हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? सर आप मेरे पीछे क्या देख रहे हो? सर मैं बात कर रहा हूँ nep, जो नए बच्चे हैं। अब यहाँ पे ऑनर्स लिख दिया, चलो प्रोग्राम भी कर देते हैं, मैं दोनों की बात करूँगा। और जो मैं बात करने वाला हूँ sir that is semester 4 के अंदर एक आपका सब्जेक्ट, आपको कोर सब्जेक्ट मिलेगा जिसमें ऑप्शन नहीं है, तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि इसके बदले ये ले लो, कोर सब्जेक्ट है। और भी कोर सब्जेक्ट है, इंटरनेशनल बिजनेस है, उनकी क्लासेस की भी हम बात करेंगे, ठीक है ना। कोर सब्जेक्ट है जिसका नाम है हमारा कॉस्ट अकाउंट। सर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर कॉस्ट अकाउंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लाइफ में प्ले करता है, आप कहीं ना कहीं जाते हो। और मैं अगर एज अ पर्सनली बोलूँ तो मेरे को जो सबसे टफ सब्जेक्ट अपने टाइम पे भी लगा और मुझे लगता है कि भैया लॉजिकली चीज़ें बहुत सारी होती है, वो है एक कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर। तो कॉस्ट अकाउंटिंग इतना आसान चैप्टर नहीं है, काफ़ी सारे भी मैं चैप्टर भी बताऊँगा कौन-कौन से हैं, कितना टाइम लगेगा। और जो बच्चे एनरोल होना चाहते हैं, हमने ओपन कर दिया है एनरोलमेंट, आपको नंबर डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप जाइए उनसे बोलिए, आपको सारी चीज़ें कम्युनिकेट कर दिया जाएगा कैसे कैसे क्लास होगा। इसका क्लासेस जो है हमने शाम को 7 बजे ही रखा है, जैसे पहले रखते थे, अब शाम को 7 बजे ही रखा है टीटीएस। और जो क्लास रहेगा हमारा टीटीएस इन द सेंस जो अपकमिंग ट्यूसडे है, एक तो ट्यूसडे अभी आएगा वो नहीं, नेक्स्ट ट्यूसडे से आपका यानी 26 के बाद जो ट्यूसडे होगा इसकी क्लासेस क्या होंगे, स्टार्ट हो जाएँगे। सर ये semester 3 bcom honours के अंदर भी है, bcom प्रोग्राम के अंदर भी है, तो आपको दो राय नहीं है कि सर हम प्रोग्राम के ऑनर्स के हैं, तो दोनों के अंदर तो दोनों को क्लासेस दी जाएगी। इसके कुछ चैप्टर्स हैं। होता क्या है कॉस्ट अकाउंटिंग सर, जैसे मान लो मेरे पास ये है, तो आपको सिखाया जाता है कि इसके अंदर जो खर्चे लगे हैं इसके बटन का क्या कॉस्ट होगा, क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कॉस्टिंग कैसे निकाली जाती है, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और इसमें थोड़ा सिलेबस चेंज भी हुआ है, तो चेंज सिलेबस के साथ पढ़ने वाले हैं। हालाँकि यूट्यूब पे वीडियो पुरानी डाली हुई है, लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हुई है, तो इस बार किससे पढ़ेंगे, बिल्कुल चेंज न्यू सिलेबस के हिसाब से। सर क्या क्या है आपका, क्या वेटेज रहेगा, कैसे रहेगा, वो भी मैं बता दूँ आपको। सर आपका इंट्रोडक्शन आपका 25, अब मेरे हिसाब से इसको बताने से पहले मैं आपको इंडेक्स दिखा दूँ कि इंट्रोडक्शन में है क्या क्या भाई। 25 नंबर का, 25 नंबर यानी 25% की बात कर लो, ये 20 का है, ये 20 का है, तो 20 20 का मतलब ये भी 18 का और ये भी 18 का, तो 90 में से अगर मैं 25% निकाल लूँ ना, तो ये पता है कितने का बनेगा, ये लगभग लगभग 22 नंबर के आसपास का बन जाएगा। ये भी 18 का है और ये बन जाएगा आपका 15 का, लगभग लगभग 15 22 ऐसे रहेगा। तो ये मार्क्स लिख दिए मैंने, जो आपके मार्क्स, इंटरनल की बात नहीं कर रहा, मार्क्स की मैं बात कर रहा हूँ, इतने मार्क्स का है। तो यूनिट नंबर 1 है 22 नंबर का, यहाँ पे 25% है, 18 18 18 और 15 नंबर का है। सर यूनिट नंबर 1 में क्या आएगा, देखिए आपके सामने बिल्कुल गिवन है। यूनिट नंबर 1 में क्या है, एसेट्स तो पढ़ के आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए ये जो सिलेबस के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ है ना, ये न्यू हुआ है, इसलिए इनको हाईलाइट ब्रैकेट में भी कर दिया। सी ए एस मतलब कॉस्ट twenty two, C S twenty two manufacturing का न्यू इंट्रोड्यूस हुआ है, तो उसको पूरा पढ़ना पड़ेगा हमें न्यू, ठीक है ना। यूनिट नंबर वन बेसिकली इसमें थ्योरी का चैप्टर है और एक प्रैक्टिकल का चैप्टर बोला जाए तो कॉस्ट शीट है, कॉस्ट शीट है। ये दो चैप्टर बना के ये पूरा बनाया, बाकी बीच में वही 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 लिखा हुआ है तो वो तो लिखते हैं। देखो यूनिट नंबर जो टू है ये इसके अंदर दो चैप्टर हैं सर। कौन कौन सा चैप्टर है सर? एक मटेरियल चैप्टर है और एक लेबर चैप्टर है। लेबर के अंदर और मटेरियल के अंदर जैसे लीफो फीफो आपने semester वन में पढ़ा होगा, यहाँ भी पढ़ेंगे। आपने इन्वेंट्री जो पढ़ा हुआ था, पहले मैंने बोला था कि एफएम में तो देखो इन्वेंट्री के क्वेश्चन नहीं पूछे गए, लेकिन अब पूछे जाएंगे और बहुत तीस तीस नंबर के क्वेश्चन भी आ जाते हैं कई बार। तो यूनिट नंबर टू है, मटेरियल में सिखाया जाता है मटेरियल का मैनेज कैसे किया जाए, लेबर में सिखाया जाता है लेबर से हम किस तरीके से अच्छे से वर्क कराया जाए। इसके बाद आ जाता है एलिमेंट के डिफरेंट डिफरेंट ओवरहेड। ओवरहेड का मतलब खर्चा होता है, उस खर्चे को कैसे मैनेज किया जाए, कैसे पता करें कि क्या खर्चा है, क्या रेशो है, किस रेशो में किसी खर्चे को बांटा जाए। जैसे एक मान लेते हैं कि वॉचमैन है, वॉचमैन तो सारा काम कर रहा है, उस खर्चे को कैसे बांटा जाए, तो बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। एज अ बीइंग मैं पिछले आ, मेरे ख्याल दो हज़ार बारह, बारह साल हो गए हैं पढ़ाते पढ़ाते कॉस्ट अकाउंटिंग, और आपके अभी टेन ईयर भी अपडेट्स मुझे मंडे जाना है करने के लिए, मंडे मीटिंग है शिवदास एंड सन्स पे, तो क्या क्या मुझे उसमें अपडेट्स करना है, क्वेश्चंस पेपर सॉल्व हो चुके हैं तो उसको अपडेट्स करके फिर टेन ईयर भी आपको मिल जाएगा, बुक भी मिल जाएगा। इस बार वीडियो के साथ टेन ईयर का भी कुछ कुछ प्रोविजन रख रहे हैं, वो बता दिया जाएगा आपको, ठीक है ना, उस हिसाब से लेके चलेंगे। मेथड ऑफ कॉस्टिंग के अंदर अलग अलग आ गया सर, एक में आ गया मेथड ऑफ कॉस्टिंग के अंदर एक तो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग हो गया, प्रोसेस हो गया, और एक इसके अंदर सर्विस कॉस्टिंग हो गया, तो सॉरी सर्विस कॉस्टिंग यहाँ पे हो गया। इसके अंदर इंटीग्रल नॉन इंटीग्रल पार्ट हो गया या रिकंसिलेशन हो गया। तो ये इस तरीके से पांच यूनिट है। और जनरली मैंने देखा है कि इस तरीके से अगर मैं बताऊं ना तो मे, मेरे पर्सनली समझ में नहीं आता कि भैया क्या पढ़े नहीं पढ़े, ये तो यूनिट दे दिया, यूनिट में क्या क्या है नहीं समझ आता। इसी को मैं आपको चैप्टर के फॉर्म में समझाता हूँ। ये देखिए कितने चैप्टर में मैंने इसको डिवाइड किया पढ़ाने के लिए। सेम एफएम को भी मैंने डिवाइड किया था, उसी फॉर्मेट में मैं यूनिट भी बता दूंगा। ये वाला जो दो है ना, ये यूनिट वन में रखा है हमने, इसको रखा है यूनिट वन है। यही दो चीजें हैं यूनिट वन में, लेकिन दो चीजों का मतलब सिर्फ दो वर्ड नहीं है, इसमें बहुत डिटेल में है सारी चीजें, ठीक है। यूनिट वन में हो गया तो कितने टोटल ग्यारह चैप्टर हैं। और महीने कितने हैं सर हमारे पास? ढाई से तीन महीने, क्योंकि जनवरी खत्म हो गया, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई में पेपर का शेड्यूल है, तो तीन महीने बचे हैं। तो क्लासेस तो बिल्कुल बहुत ताबड़तोड़ तरीके से लेना पड़ेगा। ये दो चैप्टर आ जाते हैं यूनिट नंबर टू में, यूनिट नंबर टू में सर ये दो चैप्टर आ जाते हैं यूनिट नंबर थ्री में। सर ये तीन चैप्टर आ जाते हैं आपके यूनिट नंबर फोर में, ऐसे समझ लीजिए। और ये चैप्टर आ जाता है आपका यूनिट नंबर फाइव में। सर ये वाला जो है ना, ये बाईस नंबर का चैप्टर है मार्क्स, ये दोनों चैप्टर बाईस नंबर का मान लो। ये है अठारह नंबर का, और ये कितने का है? अठारह नंबर का। ये कितने का है सर? अठारह नंबर का। और ये कितने का है? पंद्रह नंबर का। ये लो मैंने मार्क्स भी बता दिया कितने कितने का क्वेश्चंस का कितने कितने मार्क्स होगा।
तो कॉस्ट अकाउंटिंग का बहुत बच्चे यूट्यूब पे भी पूछ रहे थे, तो यूट्यूब पे भी स्पेशली वीडियो डालूंगा और इस सारे इंडेक्स को मैं डिटेल में भी डिस्कस करने वाला हूँ। तो मैंने बताया 26 जनवरी के बाद बैच स्टार्ट है, अभी एनरोल हो रहे हैं। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग में बहुत बच्चे लास्ट में आए थे, मैंने बोला प्लीज़ हो नहीं पाएगा, रीज़न बीइंग क्योंकि आपका तो पेपर है, लेकिन उसके अंदर काफ़ी सारे टॉपिक्स ना मतलब के मतलब सर्वर में फिर दिक्कत आ जाएगी पुराने बच्चों को, तो हमने एडमिशन क्लोज कर दिया था। सेम ऐसे हमने इसका फाउंडेशन बैच के अकॉर्डिंग लॉन्च किया है, जिसके अंदर बिल्कुल जीरो से करेंगे। एफएम में आपने देखा यूट्यूब पे काफ़ी टाइम लगता है और यूट्यूब के ऊपर करने में थोड़ा सा टाइम भी आपके पेपर अच्छे गए हैं और कुछ बच्चों के नहीं भी गए होंगे, लेकिन आप एक चीज़ ऑब्जर्व करिएगा, जिस पैटर्न पे पढ़ाया गया था एग्जैक्टली उसी पैटर्न पे आता है। हमारा एक ही पर्पस होता है कि बच्चों को एग्जाम के अंदर, अम, टेंशन फ्री हो के पेपर कैसा आएगा, वो सारी चीज़ें हम करते हैं मेहनत, इतने टाइम के एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करते हैं कि भैया पेपर ऐसे आएगा, ये वाला क्वेश्चन आएगा, ये करके जाओ, ये वाला करके। नहीं तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन में ऐसा पॉसिबल ही नहीं होता कि ये करके जाओ ये आ जाएगा, वो बड़ा दिक्कत वाली बात है। और साथ के साथ उसको सोल्यूशन भी आपको पूरा का पूरा करवाया जाता है। इसके अंदर जो हम बुक फॉलो करेंगे, आपके कॉलेज में भी वही बुक लगाया जाता है, महेश्वरी मित्तल का। महेश्वरी मित्तल दो बुक चलते हैं, बाकी किसी कॉलेज में अलग लग जाए वो अलग बात है। महेश्वरी मित्तल चाहे बच्चा प्रोग्राम का ऑनर्स का, इस पूरी बुक को हम बेस लेके चलेंगे। प्लस साथ के साथ हम क्या लेंगे सर, वही जैसे कि एफएम में था, टेन ईयर भी लेके चलेंगे, ठीक है ना। बिल्कुल स्टार्टिंग से क्लास लेंगे तो आपको एक घंटा ही पढ़ना है, और अगर एंड में लेंगे तो एंड में एफएम में तो मैंने यूनिट बता दिया था कर लो, इसके अंदर पॉसिबल नहीं है। एंड में 10 दिन में सोचोगे कर लेंगे तो मैं लिटरली कह दूंगा नहीं पॉसिबल है। वो एफएम से मान के चलो डबल मेहनत इसके अंदर लगने वाली है, एफएम से डबल मेहनत, ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा कॉस्टिंग का सिलेबस था। कोर्स जो हमने अभी लॉन्च किया है, चाहे प्रोग्राम का हो ऑनर्स का, एक फाउंडेशन बैच करा है। फाउंडेशन बैच का मतलब बहुत बच्चे पूछ रहे हैं कि जिन बच्चों का, और इसका अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है, जिन बच्चों का अकाउंट्स का बेस बहुत वीक है उन बच्चों के अकॉर्डिंगली इस बार हम पढ़ाएंगे कि बिल्कुल धीरे धीरे स्लोली स्लोली सारी चीजें लेके चलेंगे जिनका बेस है। और प्लस जिन बच्चों का इंटरनल आएगा, इंटरनल मैंने अभी आपके इन दोनों पेपर चले थे तो मेरे को टाइम मिला था, तो आप सभी बच्चों के इंटरनली मैंने फ्रेश रिकॉर्डिंग कर दी है। तो जो बच्चे इंटरनल आएंगे, बच्चे मुझे बोलेंगे सर हमारा इंटरनल है, ये चैप्टर आप मुझे बता दीजिए कि कैसे करना है, उनके फोल्डर में हम इंटरनल के डाल डलवा देंगे, आप पढ़ लीजिए उसको। और लाइव में मैं फिर लाइव के हिसाब से ही चलूंगा, ठीक है ना। मैं बिल्कुल अपना स्पीड वही मेंटेन करूंगा जैसे एफएम में मैं लेके चला था, या फिर बिल्कुल स्लो, मेरे को भागने की कोई जरूरत नहीं है। जिन बच्चों को चैप्टर की जरूरत होगी इंटरनल पर्पस के लिए तो हमने अलग से रिकॉर्डिंग कर दी है, वो आपको मिल जाएगा इसके अंदर, बिल्कुल ठीक है। प्योरली लाइव है। टाइमिंग जो हमने इसका डिसाइड किया है दैट इज सर टीटीएस, और टीटीएस कितने बजे सर, सेवन टू एट का टाइम डिसाइड किया हुआ है। टीटीएस हमने डिसाइड किया हुआ है सर Seven to eight. M W F भी हो सकता है, टी टी एस अभी सेवन टू एट। कब होगा सर? जो 26 के बाद जो भी टाइम आएगा ना उसके अंदर, यानी नेक्स्ट वीक ट्यूसडे। एक तो आज सैटरडे है, संडे, मंडे, ट्यूसडे, ये वाले नहीं, इससे अगले वाले ट्यूसडे को स्टार्ट हो जाएगा। और मेरा मानना है जो चीज़ स्टार्टिंग से हम करते हैं तो उसके अंदर हमारा इंटरेस्ट कुछ और होता है, जब बीच में एंटर करते हैं तो कुछ और इंटरेस्ट होता है। तो आप जितने भी बच्चे हैं, सर क्या यूट्यूब वाले बच्चों के लिए वीडियो आएगा? बिल्कुल हाँ, ये वीडियो आएगा यूट्यूब वाले बच्चों के लिए भी, हाँ बहुत बड़ा हाँ है, लेकिन वो टाइम टू टाइम अकॉर्डिंगली मैं डालता रहूंगा। इस बार कैपिटल बस्टिंग के अंदर एक आपका चैप्टर था, लाइक, अ, कैपिटल बस्टिंग ही रह गया और एक रह गया आपका डिविडेंड पॉलिसी, दो यूनिट रह गए थे। थ्योरी तो चलो थ्योरी है, और टीवीएम भी रह गया, तो उससे बड़ी दिक्कत हुई बच्चों को। बाकी इसमें सिलेबस भी चेंज है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चेंज हो गया है, तो आप लेंगे तो बिल्कुल लेटेस्ट बुक लीजिएगा। तो अब तो नई वीडियो आएगी तो वो थोड़ा स्लो हो सकता है वीडियो यूट्यूब पे, लेकिन हम यूट्यूब पे देखो बच्चे तो बच्चे हैं, दोनों जगह पढ़ रहे हैं, ठीक है। जिनको अभी एनरोल करना है, वैसे तो हालांकि 650 का बैच है, लेकिन अभी हमने 500 का फिक्स प्राइस करके इसको करा हुआ है डिस्काउंट। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जिन बच्चों को ज्वाइन करना है कर सकते हैं आप, वो आपकी इच्छा है, आप करें या फिर यूट्यूब पे देखें। इसके साथ इंटरनेशनल बिजनेस वो भी हम बहुत जल्दी अपने प्लेटफॉर्म पे लेके आएंगे। साथ के साथ आपका स्टैटिक्स है ऑनर्स वालों के लिए, वो भी आपके लिए लेके आएंगे जल्दी से जल्दी। स्टैटिक्स तो इनफैक्ट आ चुका है। तो जिन बच्चों को ज्वाइन करना है, आपका एग्जाम कैसा गया नहीं गया आप जरूर बताइएगा कमेंट में इसके अंदर। जिन बच्चों का एफएम का पेपर हो गया है मोस्ट वेलकम, नेक्स्ट सेमेस्टर का भी स्टार्ट करेंगे। जिन बच्चों का एफएम का पेपर नहीं है, क्योंकि 26 तारीख लास्ट, अ, 25 तारीख लास्ट एफएम का पेपर है, इसलिए मैं होल्ड कर रहा हूँ। 25 तारीख को सभी का पेपर खत्म हो जाएगा, फिर तो हम आराम से पढ़ेंगे। बस एक बच्चों का रह जाएगा sol ऑनर्स, उनका एफएम नहीं, हल्के हल्के से सब्जेक्ट्स रह जाएंगे। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, पूरा डिटेल है। और भी किसी तरीके की दिक्कत, कोई परेशानी, सब ठीक ठाक चल रहा है, कमेंट में जरूर लिखिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा कि क्या क्या चीज़ें। मैं एक बार इंडेक्स दिखा भी देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेके कर लीजिएगा कि भाई ये ये चैप्टर है, ये चैप्टर जो मुझे उसमें से निकाल के इजी मैं इसी वे में पढ़ाऊंगा। सबसे पहले मैं ये कॉस्ट शीट कराऊंगा, फिर मटेरियल कराऊंगा, सीक्वेंस में यही रखूंगा, ठीक है ना, उसके अकॉर्डिंग मैंने मैनेज किया हुआ है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।